दोस्तों स्वागत है आप सबका India number one fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस आज आईपीएल का इकतालीसवां टी ट्वेंटी मैच दिल्ली और केकेआर के बीच में खेला जाएगा। तो यहाँ पर हम इस वीडियो में इस मैच के बारे में बात करेंगे कि भाई कौन सी टीम इस मैच को जीतने वाली है और साथ ही साथ आपकी फैंटेसी की टीम में किस किस प्लेयर को होना चाहिए, जिससे कि कल की तरह इस मैच में भी आप एक अच्छी टीम बना करके ढेर सारा पैसा जीत सको। कल के मैच का वीडियो जिन लोगों ने भी देखा है और जो लोग मेरे Telegram Channel से जुड़े हुए हैं, पूरा का पूरा मैच वैसे ही हुआ जैसे मैंने आपको कल वीडियो में बताया था। चाहे फिर वो निकोलस पूरन का फ्लॉप होना हो, चाहे वो आपके शुभमन गिल का फ्लॉप होना हो, चाहे रिद्धिमान शाह का रन बनाना हो, चाहे उमरान मलिक के पांच विकेट लेने हो, पूरा का पूरा मैच वैसे ही गया जैसे मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था। और फिर जो हमारी टीम ने Telegram पर जो मैंने दी थी उसने परफॉर्मेंस किया है नेक्स्ट लेवल। आपको अगर प्रूफ देखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram Channel का लिंक दे रखा है। कल की जो मैंने माई इलेवन सर्कल की टीम दी थी उसमें आप देख सकते हो मेरे पास उमरान मलिक है, मेरे पास मोहम्मद शमी है, मेरा रिद्धिमान साहा वाइस कैप्टन है, अभिषेक शर्मा, उसके बाद आपके एडन मार्करम। तो जितने भी परफॉर्मिंग प्लेयर थे सबने लगभग परफॉर्म किया जो मेरी टीम में थे। तो अगर आपको एक बार फिर से इस मैच में विन करना है तो भाई छोटा सा काम करना होगा। ये वीडियो लगभग 18-20 मिनट का है। इस वीडियो में पिछले मैच की तरह एक एक चीज क्लियर कर दूंगा कि कौन रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा, किसको टीम में होना चाहिए, किसको नहीं होना चाहिए। और मेरे हिसाब से इतनी सारी चीजें पता चलने के बाद फिर आपको कोई हरा नहीं सकता। और सभी लोग जीतने के लिए आए तो सभी लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। भाई वीडियो पूरा देखना है, अगर पूरा वीडियो देख लिया तो पूरी इंफॉर्मेशन आपके पास होगी। और अगर आपको पूरे आईपीएल में विन करना है तो नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है। 16 लाख लोगों ने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, 16 लाख। इंडिया का सबसे बड़ा फैंटेसी चैनल, सबसे ज्यादा लोग यहां पे विन करते हैं। तो अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या सोच रहे हो, जल्दी से जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा दीजिए। दबा दो, नहीं दबाया तो ठीक है। और गाइस देखो यार, यहां पर मैं आपको सारी चीजें बता रहा हूं ना, कौन कौन प्लेयर रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा। बट अभी देखो टॉस नहीं हुआ है, अभी प्लेइंग इलेवन नहीं आई है। प्लेइंग इलेवन नहीं आई है मतलब मिचेल मार्श तो खेलने वाला है, एरोन फिंच का कंफर्म नहीं है। तो प्लेइंग इलेवन कंफर्म होने के बाद, टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम है वो मैं आपको Telegram पर देता हूं। तो डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दे रखा है। Fantasy Cricket Guru मेरा Telegram Channel है, सात लाख पैंतालीस हजार लोग जुड़े हुए हैं। ये भी इंडिया का नंबर वन सबसे बड़ा फैंटेसी Telegram Channel है। अगर आप नहीं जुड़े तो डिस्क्रिप्शन में लिंक से जाकर जुड़ जाइएगा, ठीक है। अगर बाई चांस लिंक से Telegram Channel ओपन ना हो तो आप Telegram पे सर्च करोगे Fantasy Cricket Guru, सात लाख पैंतालीस हजार सब्सक्राइबर वाला चैनल मिलेगा जो कि ब्लू टिक वेरीफाइड लगा हुआ है। तो अगर ज्वाइन नहीं किया तो सबसे पहला काम Telegram ज्वाइन करने करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब बात कर लेते हैं DC vs KKR। तो गाइस इस मैच की हम बात करें उसके पहले आपको बता दूं, अगर आपने माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो इकलौता ऐसा फैंटेसी प्लेटफॉर्म है जो आपको फ्री में खिला रहा है, फ्री में करोड़पति बना रहा है।
जैसे ही आप डाउनलोड करते हो माई इलेवन सर्कल मेरे लिंक से आपको पंद्रह सौ रुपए फ्री मिल रहे हैं और पहला कॉन्टेस्ट आपको यहाँ पर जो मेगा लीग होती है उसमें फ्री एंट्री मिल रही है। और इसके अलावा उसके बाद आप सिर्फ एक रुपया में, सिर्फ एक रुपया में एक करोड़ जीत सकते हो। एक रुपया, अभी लगभग 25 मैच बचे हुए हैं, 25-30 मैच, तो अगर आप एक एक रुपया हर एक मैच में लगाओगे तो कितना हारोगे, पैंतीस चालीस रुपए। अगर जीत गए तो कितना जीतोगे, एक करोड़। तो अगर आपने माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो इस वीडियो को देखने के बाद सबसे पहला काम माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड करना करना। उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दे रखा है। अगर मेरे लिंक से साइन अप कर रहे हो, डाउनलोड कर रहे हो तो पंद्रह सौ फ्री मिल रहे हैं, प्लस में पहले डिपॉजिट पर ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिल रहा है और ये सारे ऑफर आपको मिल ही रहे हैं। साथ में अगर वीवीएस लक्ष्मण को हेड टू हेड मारा देते हो तो पांच गुना कैश वो भी मिल रहा है। इतने सारे ऑफर मैं बता भी नहीं पा रहा, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। अब गाइस बात कर लेते हैं यहाँ पर हम ग्राउंड के बारे में। मैच खेला जाएगा वानखेड़े में। अब भाई वानखेड़े में लास्ट मैच कल भी खेला गया था, जिसमें आपने देखा हैदराबाद की टीम ने क्या बैटिंग करी। उसके बाद राशिद खान ने आखिरी ओवर में जो मैच जिताया है, तो एक बार फिर से हम उम्मीद कर सकते हैं कि जिस तरीके से यहाँ पर मैचेस खेले जा रहे हैं, 190 के आसपास टोटल बन रहा है हर एक मैच में, तो एक बार फिर से हाई स्कोरिंग मैच होगा और इसमें एक बार फिर से पेसर्स को बहुत ज्यादा विकेट मिलने वाले हैं। कल भी आपने देखा राशिद खान के होते हुए भी यहाँ पर स्पिनर्स को एक भी विकेट नहीं मिला। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो पिछले मैचेस खेले गए हैं आईपीएल के, बयानवे मैचों में 170 का एवरेज स्कोर रहा है। लेकिन इस आईपीएल, इस सीजन जो मैचेस खेले जा रहे हैं बहुत बड़े बड़े स्कोर बन रहे हैं। कल तो एक सौ पिचानवे का लगभग बना था, उसके पहले एक सौ सतासी, उसके पहले एक सौ अड़सठ, ये थोड़ा कम हो गया था, उसके पहले 222 का स्कोर बना, उसके पहले 190 का। बड़े बड़े स्कोर बन रहे हैं इस ग्राउंड पर, ठीक है। और पिछला मैच चेस करते हुए टीम ने जीता, अदरवाइज सारे के सारे मैच यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम जीत रही है। कल भी लगभग पहले बैटिंग वाली टीम ने जीत लिया था, वो तो राशिद खान ने एक ओवर में चार छक्के पड़े हैं भाई। तो यहाँ पर हम बात करें जो पिछले चार मैचेस में विकेट गिरे हैं, जो पेसर्स को कितने मिले हैं, स्पिनर्स को कितने मिले हैं, ये आपको सबसे ज्यादा हेल्प करेगा नारायण, वरुण चक्रवर्ती या अक्षर पटेल को पिक करने में। यहाँ पर स्पिनर्स को विकेट नहीं मिल रहे, उनतीस विकेट पेसर्स को मिले और बारह विकेट स्पिनर्स को मिले हैं, जिसमें कल का मैच इंक्लूड नहीं है। कल के मैच में तो एक भी विकेट नहीं मिला स्पिनर्स को, ठीक है। तो ये चीज है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके दोनों टीम्स के बीच में खेले गए लास्ट के चार हेड टू हेड मैचेस की। पिछला मैच खेला गया था दिल्ली ने चौवालीस रन से विन किया था, और इस मैच में मैंने आपको क्लियरली बता दिया था कि भाई देखो वार्नर हमारा कैप्टन होगा, वार्नर इस मैच में सबसे ज्यादा रन बनाने वाला है। अगर आपको अभी भी यकीन नहीं है तो मेरा पुराना वीडियो जाकर देख लीजिएगा दिल्ली और केकेआर का। इसमें मैंने आपको बताया था पृथ्वी शाह और वार्नर, इन दोनों की ओपनिंग पार्टनरशिप, आप दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, लेकिन वार्नर को तो कैप्टन बनाना ही बनाना है। तो वार्नर को हमने कैप्टन बनाया, इस मैच में ढेर सारा पैसा विन किया। उसके अलावा शार्दुल ठाकुर का आपको बता दिया था, शार्दुल ठाकुर हमेशा अच्छा करते हैं केकेआर के अगेंस्ट, ठीक है। कुलदीप यादव और आपके खलील, इन्होंने इस मैच में सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया था और उम्मीद है शायद इनमें से एक बार फिर से आपके वार्नर, पृथ्वी शाह और आपके कुलदीप, कुलदीप को हो सकता है थोड़ा सा परफॉर्मेंस उतना अच्छा निकल के ना आए क्योंकि वानखेड़े मैच खेला जाएगा। बाकी खलील और शर्दुल इनमें से कोई एक परफॉर्म करने वाला है। इधर आपके वेंकटेश अय्यर ने अठारह बनाए, श्रेयस अय्यर ने चौवन बनाए, राणा ने तीस बनाए, बॉलिंग में रसेल ने चौबीस रन एक विकेट, उसके बाद नारायण ने दो विकेट निकाले, उमेश यादव एक और आपके वरुण चक्रवर्ती एक। तो ये थे लास्ट का जो मैच खेला गया दस अप्रैल को उसके टॉप परफॉर्मर। बाकी उसके पहले 2021 में मैच खेले गए, 2021 में तीन मैचेस खेले गए थे और तीनों मैचों में आप देख सकते हो कि क्या दिल्ली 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 ने दो मैच जीते थे। अब आगे हम चल लेते हैं यहाँ पर आपके मैच प्रिडिक्शन की तरफ। देखो अभी तक अगर पिछले मैचेस की प्लेइंग इलेवन के साथ ही दोनों टीमें जाएं तो केकेआर की टीम मजबूत है, लेकिन एक बड़ा बदलाव होगा इस मैच में। आपकी जो दिल्ली की टीम है इसमें आपके मिचेल मार्श और एनरिक नॉर्किया की वापसी होने वाली है और दोनों प्लेइंग इलेवन में आने वाले हैं। दोनों फिट हैं, दोनों ने प्रैक्टिस करी है और दोनों एक सरफराज की जगह पर प्लेइंग इलेवन में आएगा, एक मुस्तफिज जो कि फ्लॉप चल रहे हैं। और इधर मैं बात करूं तो इधर शायद, इधर आपको शायद एरोन फिंच देखने को मिल सकते हैं, कंफर्म नहीं है लेकिन देखने को मिल सकते हैं। और अगर वो खेलते हैं तो फिर वो सैम बिलिंग्स की जगह पर आएंगे और ओपनिंग करेंगे। अब गाइस बात करें यहाँ पर आपके फिर एक गिव क्वेश्चन की, तो आपको बताया मैं आपको वीडियो में दो सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर आप मेरे दोनों क्वेश्चन का सही आंसर कर रहे हो ना तो फ्री में फिफ्टी थाउजेंड मिल रहा है यार। तो पहला क्वेश्चन है कि आज आपके डेविड वार्नर माइलाइन सर्कल पे कितने पॉइंट देंगे और उनको आउट कौन करेगा? तो आप कमेंट सेक्शन में जाइएगा, आंसर कर दीजिएगा, लेकिन अभी नहीं, पहले दूसरा क्वेश्चन आगे आएगा, दोनों क्वेश्चन सुनने हैं। अगर आप दोनों क्वेश्चन का सही सही आंसर कर देते हो तो फ्री में आपको फिफ्टी थाउजेंड मिल रहे हैं, ठीक है। तो चलिए गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके दिल्ली की प्लेइंग इलेवन। तो इसमें आपके पृथ्वी शाह और डेविड वार्नर ओपनिंग करेंगे, फिर यहाँ पर ऋषभ पंत है। हालांकि आपको बता दूं वन डाउन ऋषभ पंत नहीं आएंगे, वन डाउन आपके आएंगे सरफराज की जगह पर मिचेल मार्श, जिनको मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया प्लेइंग इलेवन में, ठीक है। उसके बाद रोमन पावेल है, फिर यहाँ पर आपके ललित यादव है, उसके बाद अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, खलील अहमद, मुस्तफिज की जगह पर यहाँ पर एनरिक नोर्किया डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में आने वाले हैं। फिर यहाँ पर आप देखो कुलदीप यादव। अब गाइस इस टीम में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पूरे चार चार ओवर कौन से बॉलर्स हैं जो बॉलिंग कराएंगे। आपके एनरिक, आपके खलील और आपके शार्दुल ठाकुर पूरे चार चार कराने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद आपके कुलदीप यादव, ये भी पूरे चार कराने वाले हैं। अब अगर एक आधी ओवर कटेगा तो वो अक्षर का कटेगा और कटेगा तो वो ललित के यादव के खाते में जाएगा। हालांकि चांसेस थोड़े से कम है क्योंकि ओपनिंग में सुनील नारायण और आपके एरोन फिंच आएंगे, तो शायद एरोन फिंच के लिए अक्षर पटेल को ट्राई किया जाएगा। तो पावर प्ले में अगर ये बॉलिंग नहीं करेंगे तो मोस्ट प्रोबेबली आपके अक्षर पटेल पूरे के पूरे ओवर कराने वाले हैं, क्योंकि सामने टीम के पास लेफ्ट हैंडर्स मौजूद हैं, माफ कीजिएगा राइट हैंडर्स मौजूद हैं। लेफ्ट हैंडर जैसे नीतीश राणा और अगर सुनील नारायण का कॉम्बिनेशन आता है तो फिर इनकी जगह पर आपके कुलदीप ललित यादव को ट्राई किया जाएगा। अब गाइस ये हो गई आपकी इस मैच की प्लेइंग इलेवन, ठीक है। अब इसमें से आपके टॉप फाइव प्लेयर कौन कौन से होंगे, तो भाई पृथ्वी और आपके वार्नर को मैं ड्रॉप नहीं करने वाला हूं, तो ऋषभ पंत मेरे विकेट कीपर होंगे और इनके साथ जो वन डाउन आएंगे आपके मिचेल मार्श, वो भी मेरी टीम में होंगे, जो कि सरफराज की जगह पर खेलने वाले हैं। तो ये चार बैट्समैन मेरी टीम में होंगे। अब बॉलिंग में जब मैं जाता हूं तो बॉलिंग में यहाँ पर आप कम से कम दो बॉलर तो पिक करोगे ही करोगे। तो दो बॉलर मेरे पास यहाँ पर आपके शर्दुल और खलील, इनमें से कोई होगा। शर्दुल ने हालांकि एक मैच में जो दो विकेट निकाले हैं वो कोलकाता के अगेंस्ट ही निकाले हैं, बाकी खलील तो हर एक मैच में विकेट निकाल रहे हैं। थोड़ा कंफ्यूजन है, अगर ये टीम पहले बॉलिंग कराएगी पहले बॉलिंग कराएगी तो मैं आपके शर्दुल को लूंगा, लेकिन अगर ये पहले बैटिंग करेगी बाद में बॉलिंग कराएगी तो मैं खलील और एनरिक नॉर्किया दोनों को लूंगा। तो ये चीज़ है, मैं कुलदीप यादव को पिच को देखते हुए नहीं लूंगा क्योंकि यहाँ पर स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट नहीं मिल रहे हैं। हालांकि कुलदीप ने लास्ट मैच में कोलकाता के अगेंस्ट चार विकेट निकाले थे, उसका फायदा आपको मिल सकता है अगर स्पिनर्स को थोड़ी भी हेल्प होती है। तो जो भी होगा मैं टेलीग्राम पर आपको बता दूंगा कि स्पिनर्स को हेल्प होगी या नहीं होगी, तो इसलिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़े रहना आपके लिए कंपलसरी है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस। मैं डेविड वार्नर को क्यों ले रहा हूँ, क्यों कैप्टन बनाने के लिए बोल रहा हूँ। लास्ट मैच मैंने आपको बोला था इन्होंने इकसठ बनाए थे। क्यों बोला था? क्योंकि ये हमेशा हमेशा आप देख रहे हो हमेशा रन बनाते हैं आपके केकेआर के अगेंस्ट, हमेशा किसी मैच में, और इस ग्राउंड पर भी इन्होंने अच्छे खासे स्कोर बनाए हुए हैं। और भाई रिसेंट फॉर्म तो आप देख ही रहे हो, एक भी मैच में बंदा फ्लॉप नहीं है पहले मैच को छोड़ करके। तो बाद पृथ्वी शाह का इसीलिए बोला था क्योंकि पृथ्वी शाह का फॉर्म भी उतना ही अच्छा होता है केकेआर के अगेंस्ट जितना आपके डेविड वार्नर का, और उस फॉर्म को इन्होंने पिछले मैच में भी दिखाया इक्यावन बना करके। रिसेंट फॉर्म तो इनका भी आप देख ही रहे हो क्या गजब का चल रहा है। ऋषभ पंत ऋषभ पंत डिसेंट है, चालीस के आसपास हर मैच में बना के जा रहे हैं, और यही इनका रहा है केकेआर के अगेंस्ट, और यही इनका रहा है इस ग्राउंड पर। तो ये तीन प्लेयर मस्ट इंपॉर्टेंट है। आप मिचेल मार्श यार एज ऑलराउंडर, हालांकि उनको थोड़ा सा आप बॉलिंग करते हुए कम देखेंगे। और एक चीज मैं भूल गया, अगर स्पिनर्स को ज्यादा हेल्प नहीं होती है तो मिचेल मार्श खेल रहे हैं तो अक्षर पटेल कुलदीप यादव के ओवर कट के मिचेल मार्श के खाते में भी जा सकते हैं, एक आध ओवर उनको मिल सकता है। रोमन पावेल कुछ खास कर नहीं पा रहे, उसके बाद सरफराज है, सरफराज भी बाहर होने वाले हैं। अब गाइस आगे हम बात कर रहे थे ऑलराउंडर और बॉलर्स के बारे में। इधर आपके ललित यादव हर मैच में परफॉर्मेंस करके जा रहे हैं, चाहे बैट से चाहे बॉल से। तो ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग के तो प्लेयर नहीं है। अक्षर पटेल आप देख रहे हो इस टीम के अगेंस्ट विकेट नहीं मिलते हैं के के आर के अगेंस्ट, और इस सीजन में भी इनको ज़्यादा विकेट मिले नहीं है, सिर्फ तीन ही विकेट मिले हैं। उसके बाद आपके शार्दुल ठाकुर, इनको ज़्यादा विकेट मिल नहीं रहे इस सीजन में, लेकिन के के आर के अगेंस्ट कितने विकेट मिल रहे हैं आप देख सकते हो। इसीलिए मैंने रिकमेंड किया है और पिछले मैच में रिकमेंड किया था और इन्होंने दो विकेट भी निकाले थे। फिर यहाँ पर आपके खलील अहमद इस सीजन में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है और के के आर के अगेंस्ट भी अच्छा करते हैं, तो इसलिए मैं दोनों में कंफ्यूज हूँ। अगर मुझे तीन बॉलर लेने पड़ गए तो फिर मैं दोनों को लूंगा, अदरवाइज इनमें से किसी एक को लेकर के एनरिक नोरकिया को लूंगा। कुलदीप यादव अच्छा कर रहे हैं केकेआर के अगेंस्ट इस सीजन में अच्छा कर रहे हैं, बट थोड़ा पिच को देखते हुए अगर पिच अच्छी होती है स्पिनर्स के लिए फिर मैं लूंगा इनको। मुस्तफिज खेलेंगे नहीं। अब आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके Mandeep, Tim Seifert, Kamlesh Nagarkoti, Praveen Dubey, Anrich Nortje. Anrich Nortje का वर्ल्ड कप परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा था और एनरिक नॉर्किया का केकेआर के अगेंस्ट भी आप देख सकते हो हर मैच में दो के एवरेज से विकेट निकालते हैं। तो ये हो गया एनरिक नॉर्किया। आप उसके आगे Mitchell Marsh, Mitchell Marsh world cup खेल के आए ठीक ठाक रहा, बीबीएल खेल के आए ठीक ठाक रहा, आईपीएल का एक मैच खेला चौदह बनाए। बाकी इस टीम के आगे सिर्फ दो मैच खेले, एक में जीरो, एक में माफ कीजिएगा जीरो विकेट और एक में पैंतीस रन। अब आगे इस ग्राउंड पर आप देख सकते हो मिचेल मार्श का डिसेंट परफॉर्मेंस है, दो विकेट भी निकाले हैं और एक मैच में अड़तीस रन और एक विकेट भी निकाला है। अब आगे हम यहाँ पर देख लेते हैं आपके दिल्ली के प्लेयर्स का केकेआर के अगेंस्ट ओवरऑल परफॉर्मेंस। तो इसमें आप पाओगे पृथ्वी शाह छप्पन का एवरेज, आपके वार्नर छियालीस का एवरेज, उसके बाद आपके मनदीप, मनदीप खेलेंगे नहीं, पंत तेईस का एवरेज। तो जैसा जिसका एवरेज है वो वैसा ही रन बना रहा है पिछले मैच में, ठीक है। उसके बाद आपके अक्षर ज्यादा विकेट नहीं है इसलिए इनको पिछले मैच में जीरो विकेट मिला। ललित यादव चार विकेट तीन मैचों में, नॉर्किया चार मैच में आठ विकेट, हर मैच में दो विकेट निकाल लेते हैं। शार्दुल ठाकुर नौ मैचों में बारह विकेट, विकेटलेस चल रहे हैं, पर केकेआर के अगेंस्ट ये परफॉर्मेंस अच्छा करते हैं और इसी सीजन में एक मैच में किया भी है। मुस्तफिज छह मैचों में तीन विकेट और उसी तरीके का परफॉर्मेंस से विकेट नहीं मिल रहे। खलील चार मैचों में सात विकेट, उसी तरीके से इनको विकेट भी मिल रहे हैं। बाकी कुलदीप का यहाँ पर दिया नहीं है, कुलदीप ने दो मैचों में सात विकेट निकाले हैं। तो ये है टॉप के परफॉर्मेंस आपकी केकेआर के अगेंस्ट दिल्ली के तरफ से। अब आगे हम बात करें केकेआर की प्लेइंग इलेवन, तो ये थोड़ी सी कंफ्यूजिंग प्लेइंग इलेवन है। इनका ओपनिंग डिसाइडेड नहीं है, ठीक है, और इनकी बॉलिंग डिसाइडेड नहीं होती है और इनकी प्लेइंग इलेवन भी डिसाइड नहीं है, क्योंकि एक तरफ तो आपके पेट कमिंस फिट हो चुके हैं, पेट कमिंस फिट है, टिम साउदी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो किसको खिलाएंगे? मेरे हिसाब से टिम साउदी को ही खिलाना चाहिए जिस तरीके से विकेट निकाल रहे हैं। उधर आपके सैम बिलिंग्स की जगह पर एरन फिंच आ सकते हैं, एरन फिंच अगर आते हैं तो ओपनिंग करेंगे। अब एरन फिंच के साथ आपके वेंकटेश करेंगे या फिर आपके सुनील नारायण करेंगे, ये मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा, ठीक है। अब इस टीम में सबसे ज्यादा ओवर कौन कराने वाला है मैं आपको बता देता हूँ। पिच पेसर्स को हेल्प करती है वानखेड़े की, तो आपके उमेश यादव, आपके टिम साउदी और आपके शिवम मावी, ये तो पूरे तीन तीनों बॉलर चार चार ओवर कराने वाले हैं। उसके बाद सुनील नारायण भी शायद पूरे चार करवाएंगे। अब इधर वरुण चक्रवर्ती हैं, इनको विकेट नहीं मिल रहे। अगर स्टार्टिंग में विकेट नहीं मिलते हैं तो इनके ओवर कटेंगे, वो दो भी कट सकते हैं, वो एक भी कट सकता है, वो तीन भी कट सकते हैं, और जो भी ओवर कटेगा वो जाएगा आपके रसेल के खाते में, क्योंकि अच्छी बॉलिंग कराते हैं डेथ में और इस वक्त ठीक ठाक हेल्प मिल रही है इस पिच पर पेसर्स को, तो ये होगा। अब गाइस आगे हम बात करें इस टीम की तरफ से आपके टॉप फाइव पिक कौन कौन से होंगे। एरन फिंच खेलते हैं तो एरन फिंच मेरी टीम में होंगे, अगर नहीं खेलते तो शायद मैं सैम बिलिंग्स को नहीं लूंगा। उसके बाद श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा, ये दोनों मेरी टीम में होंगे। अगर मैं सैम बिलिंग्स को लेता हूं तो फिर मैं अय्यर को ड्रॉप करूंगा, नीतीश राणा को फिर भी टीम में रखूंगा। उसके बाद मैं यहां से आपके लूंगा टिम साउदी को, फिर रसेल को, तो एक दो।
तीन, ये मेरे तीन कंफर्म है, अय्यर और एरन फिंच। अगर एरन फिंच खेलते हैं तो फिर शायद मैं अय्यर को ड्रॉप करूंगा, या सैम बिलिंग्स को अगर मैं लेता हूं तो फिर भी शायद अय्यर को ड्रॉप करूंगा। और सुनील नारायण अगर ओपनिंग करेंगे तो मेरी टीम में होंगे, अदरवाइज मैं सुनील नारायण को भी नहीं लूंगा, मैं थोड़ा पेसर्स पर फोकस करूंगा। तो ये है मेरे टॉप फाइव पिक। अब अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो कि किसको किसको ले रहा हूं तो वो कंफ्यूजन आपकी Telegram पर दूर होगी, तो इसलिए बार बार बोल रहा हूं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर Telegram ज्वाइन कर लो, आपको टॉस के बाद फाइनल टीम मिली जानी है। बाकी अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ग्रैंड लीग में आप वेंकटेश अय्यर को ट्राई कर सकते हो, जिनका कि अगर ओपनिंग करेंगे तभी आपको काम आएंगे। उसके बाद आप शिवम मावी और उमेश यादव में से किसी को ट्राई कर सकते हो। दोनों ने स्टार्टिंग अच्छी की थी, खासतौर पर उमेश यादव ने, बट इस वक्त विकेट मिल नहीं रहे। अगर विकेट मिलते हैं तो आपको फिर बल्ले बल्ले है, सिर्फ ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में शायद काम नहीं आएंगे। अब गाइस आगे बात करें यहाँ पर प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस की, तो सैम बिलिंग्स का कुछ खास अभी तक हुआ नहीं है इस टीम के अगेंस्ट भी, इस ग्राउंड पर तो ठीक है। बाकी सुनील नारायण, इनका डिसेंट परफॉर्मेंस रहा है, ज्यादा विकेट मिले नहीं है और इस टीम के अगेंस्ट भी इनको विकेट नहीं मिलते हैं। दो विकेट यहाँ पे मिले, जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, और उसके बाद चौसठ रन बनाए, जीरो विकेट। मतलब परफॉर्मेंस चाहे रन से चाहे विकेट से ठीक ठाक रहा है, बट थोड़ा सा ग्राउंड को देखते हुए आप ड्रॉप कर सकते हो अगर ओपनिंग नहीं करते हैं, बाकी क्योंकि इस ग्राउंड पर कई बार ये विकेट ले चले जाते हैं। इसमें अय्यर की बात करें तो अय्यर का डिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, इस टीम के अगेंस्ट एक ही मैच में चौवन बनाए। बाकी इस ग्राउंड पर जैसे मैंने कल आपको बोला था कि शुभमन गिल वानखेड़े में रन नहीं बनाते हैं, वैसे ही आपके अय्यर भी वानखेड़े में रन नहीं बनाते हैं। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि मैं अय्यर की जगह पर एरोन फिंच या सैम बिलिंग को ले सकता हूं। इनका हाई स्कोर इस ग्राउंड पर पिछले सात मैचों में 26 का रहा है, तो जो लोग रिस्क लेने वाले प्लेयर है वो ये चीज देख करके ड्रॉप कर सकते हैं। नीतीश राणा का डिसेंट रहा है, इस टीम के अगेंस्ट भी इन्होंने डिसेंट रन बनाए हैं और इस ग्राउंड पर भी इन्होंने दो बार हाफ सेंचुरी बनाई है पिछले सात आठ मैचों में। तो नीतीश राणा अय्यर आप देख लीजिएगा। उसके बाद आपके रिंकू सिंह है, रिंकू सिंह पिछले मैच ठीक रहा था, बाकी उसके अलावा वेंकटेश अय्यर तो पूरी तरीके से फ्लॉप चल ही रहे हैं। और उसके बाद हम बात करें ऑलराउंडर बॉलर्स की, तो आंद्रे रसेल बहुत ही अच्छा कर रहे हैं और इस टीम के अगेंस्ट जैसा आपके वार्नर और पृथ्वी शाह करते हैं हेड टू हेड, वैसे ये कर रहे हैं। चौबीस रन एक विकेट, पैंतालीस रन दो विकेट, एक विकेट पैंतालीस रन, बासठ रन एक विकेट, चौवालीस रन एक विकेट, बहुत अच्छा करते हैं। इस ग्राउंड पर भी सैम उतना ही अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो रसेल कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस होंगी वार्नर के साथ में। टिम साउदी हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं, हालांकि इस टीम के आगे सिर्फ दो ही विकेट मिले पांच मैचों में और इस ग्राउंड पर पिछले दो मैचों में चार विकेट ले चुके हैं। उमेश यादव थोड़ा सा खराब परफॉर्मेंस होने लगा है, इस टीम के अगेंस्ट कुछ खास नहीं है, लेकिन इस ग्राउंड पर पिछले दो मैचों में छह विकेट इन्होंने भी निकाले हैं। वरुण चक्रवर्ती बहुत ही खराब कर रहे हैं, शिवम मावी इनका भी खराब परफॉर्मेंस चल रहा है। अब आगे हम बात कर रहे हैं यहाँ पर आपके एरोन फिंच, पिछले मैच में अट्ठावन बनाए, इस टीम के अगेंस्ट ठीक ठाक है और इस ग्राउंड पर पिछले दो मैचों में ठीक ठाक इन्होंने इनिंग खेली है। तो अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके।
केकेआर के ओवरऑल दिल्ली के अगेंस्ट परफॉर्मेंस, वेंकटेश अय्यर तीन मैचों में उनतीस का एवरेज, लेकिन फिलहाल ओपनिंग नहीं कर रहे हैं तो ज्यादा फायदा नहीं होगा। अय्यर चौवन रन, रहाणे खेलेंगे नहीं। फिंच नौ मैचों में सैंतीस का एवरेज ठीक ठाक रहा है। राणा तेरह मैचों में बत्तीस का एवरेज ठीक ठाक रहा है। रसल ग्यारह मैचों में अड़तीस का एवरेज प्लस तेरह विकेट, बहुत ही अच्छा रहा है। नारायण बीस मैचों में चौबीस काफी अच्छा रहा है और अगर ओपनिंग करेंगे तो मेरी ये टीम में कंफर्म होंगे। वरुण चक्रवर्ती छह मैचों में नौ विकेट, लेकिन फिलहाल थोड़ा सा विकेटलेस चल रहे हैं। कमी चार मैचों में छह विकेट, ये भी विकेटलेस चल रहे हैं। उमेश यादव ग्यारह मैचों में ग्यारह विकेट और आपकी टीम सऊदी छह मैचों में दो विकेट। यहाँ पर इनका फॉर्म सबसे खराब है, लेकिन फॉर्म सबसे अच्छी है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके सेकंड गिव अवे क्वेश्चन के बारे में। आपने करना क्या है, इस वीडियो कमेंट सेक्शन में जाओ, ये hashtag as it is use करो और दोनों क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन वार्नर के बारे में था, सेकंड क्वेश्चन है कि आज क्रेड पावर प्ले अवार्ड किसको मिलने वाला है, मैन ऑफ द मैच नहीं, क्रेड पावर प्ले। तो जाओ कमेंट सेक्शन में दोनों क्वेश्चंस का आंसर कर दो। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी माइला सर्कल टीम के बारे में। देखो इस मैच में जो मेरी माइला सर्कल की टीम होने वाली है, हालांकि ये फाइनल टीम नहीं है, इसमें चेंजेस होंगे प्लेइंग इलेवन और टॉस के हिसाब से, तो जो भी चेंज होगा आपको Telegram पर पता चलेगा। तो भाई Telegram बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ज्वाइन नहीं किया, अगर ज्वाइन नहीं किया है तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हुए डिस्क्रिप्शन में लिंक से जाकर ज्वाइन कर लो। विकेट कीपर मेरे ऋषभ पंत, यहाँ पर सैम बिलिंग्स की आ सकते हैं। आप एक काम कर सकते हो, आप इधर से ऋषभ को ड्रॉप करके सैम बिलिंग को लेकर के तीन बैट्समैन दिल्ली के ले सकते हो। उसके बाद नीतीश राणा, श्रेयस अय्यर, डेविड वार्नर है, उसके बाद पृथ्वी शाह है, Sunil Narine, Andre Russell, Mitchell Marsh, Shardul Thakur, Anrich Nortje, Tim Southee. तो ये इस वक्त की मेरी माइलेज सर्कल की टीम है। इसमें सुनील नारायण को मैंने लिया हुआ है, यहाँ पर ऋषभ पंत को लिया हुआ है। आप चाहो तो ऋषभ की जगह पर ले सकते हो एरोन फिंच, अगर खेलते हैं तो फिंच को, या फिर आप ले सकते हो यहाँ पर आपके सुनील नारायण की जगह पर या अय्यर की जगह पर एरोन फिंच को। तो जो भी होगा, जो भी मैं चेंज करूंगा आपको Telegram पर पता चली जाएगा। तो गाइस अब मिलते हैं Telegram पर। जिस भाई ने अभी तक Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया, जल्दी से डिस्क्रिप्शन में जाओ और Telegram चैनल ज्वाइन कर लो। और भाई इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये इंडिया का सबसे बड़ा फैंटेसी यूट्यूब चैनल है, सोलह लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं। सब्सक्राइब करो। और अगर आपको फ्री में करोड़पति बनना है, माई इलेवन सर्कल ऐप अगर आपके फोन में नहीं है तो आपके फोन में माई इलेवन सर्कल ऐप का होना बहुत जरूरी है। फ्री में पंद्रह सौ मिले, मिल रहे हैं, फ्री में आपको एक करोड़ मिल रहे हैं। तो जाओ डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक से जाकर के माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड कर लो। तो मिलते हैं Telegram पर, बेस्ट ऑफ लक।